हेलो मेरे बच्चों, कैसे हो? आशा करती हूँ बेटा आप भी बिल्कुल ठीक ठाक से होंगे। तो आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए हम लिखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं बेटा हम लोग अध्यापिका से। हमने अध्यापिका कैसे लिखना है, जैसे जैसे हम बोलेंगे वैसे लिखेंगे। अध, अध लिखने के लिए बेटा देखो, सबसे पहले अ बनाएंगे, अ उसे गोलाई लेंगे, मोटाई में जाके इसको पतला सा कर लेंगे। ध, या पिका या, सीधी लाइन आधे से ज़्यादा, ठीक है बेटा, अध या पिका। बस आपको बेटा ध्यान रखना है कि जैसे जैसे हम शब्द को बोलेंगे वैसे वैसे आपको लिखने की कोशिश करनी है। अध्यापिका, फिर से देखो अ, पीछे जाएंगे मोटाई में इसको आगे लाएंगे, पतला सा कर बनाएंगे। ध या, ठीक है बेटा, पिका, पास सीधी लाइन आधे से ज़्यादा, जहाँ से गुलाई शुरू करेंगे वहीं पे हमने इसको ख़त्म करनी है। अब आपने बेटा ये दो लाइनें छोड़नी है और आपको ऐसी एक लाइन लिखनी है। आगे बेटा हम लोग बनाते हैं वाक्य, ठीक है। वाक्य है, लिखते हैं आज हम अपना काम स्वयं करो, अपना काम स्वयं करो। तो कैसे लिखेंगे बेटा, देखो अपना, अ गोलाई करेंगे बेटा, नीचे आएंगे, पीछे जाएंगे मोटाई में, पतला सा कर्व लेंगे, प सीधी लाइन आधे से ज़्यादा, ना चोंच वाला बीच में से शुरू करेंगे बेटा लाइन के, आ, आ की आवाज़ आ रही है तो आ की मात्रा लगाएंगे। अपना काम, सीधी लाइन बीच में से गुलाई शुरू करेंगे, वहीं हम इसको ख़त्म करेंगे। माँ चोंच वाला, अपना काम स्वयं, स्वयं, आधे सा की आवाज़ आ रही है बेटा, स्वयं, वह पूरी आवाज़ आ रही है। य के लिए आध गोलाई, नीचे से भी गोलाई। स्वयं करो, सीधी लाइन, पीछे गोलाई शुरू करेंगे, वहीं ख़त्म करेंगे, पीछे से करेंगे। सीधी लाइन आधे से ज़्यादा कर्व करके इसको छोड़ देंगे। और करो में ओ की आवाज़ आ रही है तो ओ की मात्रा, और पीछे लगाएंगे हम पूर्ण विराम। ठीक है, अपना काम स्वयं करो। अब आगे बेटा आपने एक लाइन छोड़ के ऐसे ही इस वाक्य को दोबारा से आपको बनाना है, दो बार बनाना है आपको। ठीक है, आगे बेटा हम लेते हैं अंक की मात्रा का शब्द। ठीक है, अब जहाँ पे देखो आधे न की आवाज़ आएगी या आधे माँ की आवाज़ आएगी, वहाँ आपने बिंदी लगानी है। मैंने बोला कंगन, कंग यानी किसके ऊपर आवाज़ आ रही है? क के ऊपर, शाबाश। कंग यानी क बनाएंगे पहले हम, सीधी लाइन बीच में से शुरू करेंगे, वहीं ख़त्म करेंगे। कंग, क के ऊपर बिंदी आ गई बेटा, कंगन, ग न। जैसे जैसे शब्द को बोलना है बेटा आपको वैसा ही लिखना है। कंगन। आगे बेटा मैं बोल रही हूँ पतंग, पतंग। अब बोलो अंक की आवाज़ किसके साथ आ रही है? प के साथ आ रही है? नो, वेरी गुड। ता के साथ आ रही है? यस, वेरी गुड, शाबाश। ता के ऊपर बिंदी आएगी। प, सीधी लाइन आधे से ज़्यादा प। तंग, त, सीधी लाइन आधे से ऊपर से शुरू करेंगे, ग, चोंच वाला, पतंग। अब आपने बेटा ऐसे एक एक लाइन छोड़ के आपने दोहराई करनी है। और आगे हम लिखते हैं बेटा खंजर, खंजर, ख, खन, न की आवाज़ आ रही बेटा, खन, जर, सीधी लाइन बीच में से शुरू करेंगे, नीचे आके इसको ऊपर जाएंगे। र सीधी लाइन आधे से ज़्यादा कर्व लेके इसको छोड़ देंगे। तो क्या लिखा हमने? खंजर। अंगूर, क्या बेटा? अंग, अंग की आवाज़ आ रही है यानी अ की बिंदी, किसके ऊपर? आ के ऊपर। अंग। गूर, ग सीधी लाइन, गूर, ऊ की आवाज़ आ रही है, बड़े ऊ की मात्रा, शाबाश। र सीधी लाइन आधे से ज़्यादा कर्व लेके छोड़ देंगे, गोलाई पे लाइन नहीं आएगी। अंगूर। बेटा बोल बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए, मात्रा का ध्यान कीजिए। ठीक है बेटा, धन्यवाद बेटा।